हेलो स्टुडेंट्स, वेलकम तु माई यूटूब चैनल सहेज क्लासी तुगात इस वीडियो में हम जो क्लास 12 की यूनिट है टू सोलूशन उसका इन टेक्स्ट क्योशन 9 देखेंगे इससे पहले जो इसके इन टेक्स्ट 8 क्योशन हैं वो वन बाई वन हम बिलकुल अच्छे से डिसकस कर चुके हैं आप चाहें तो चैनल पर जाके देख सकते हैं तो इस क्योशन में हम से क्या पुछा गया है वैपर ब्रेशर ओफ प्योट वोटर एट 298 कलविनीज 23.8 mm of HD कि जो वैपर ब्रेशर होगा ना प्योट वोटर का वो इतना होगा उसमें हमने क्या करना है 50 ग्राम ओफ यूटिया उसमें एड़ करना है हमें 50 grams of urea it dissolved in 850 gram of water हमें जो 50 gram है urea का वो dissolved करना है कि इसमें 850 grams of water में calculate the vapor pressure of water for the solution and its relative loading हमें बतानी है क्या कि जो vapor pressure होगा water का वो क्या होगा solution का जो solution अपना बना है और साथ ही हमें बतानी है इसकी relative loading क्या होगी तो देखो यहां से हमें क्या क्या given हमें वो लिख लेते हैं पहले पहले यह देखो कि है ना जो हमें यहां पे हम देखेंगे कि जो solute होगा वो कुन सा होगा solvent होगा वो कुन सा होगा 50 gram of urea add कि इसमें 850 gram of water में तो हमें क्या पता होता है कि जो amount में कम होता है तो उसको हम क्या लेते हैं solute, जो amount में ज्यादा होता है उसको हम लेते हैं solvent, जैसे हमने नमक का पानी का कोई भी solution बनाया ना तो उसमें हम नमक add करते हैं, तो नमक को हम बोलते है solute और पानी को हम बोलते है solvent, ऐसे ही आए, तो यहां से अपना क्या होग Yurea कया हो जाईगा Solute और जो अपना Water है वो हो जाएगा Solvent अब बात आती है notation की तक से हमें notation देनी होती है तो हम क्या करते है कि जो अपना Solvent होता है उसके लिए तो One देते हैं क्यों जो Amount में यादा होता है तो जो solvent होगा इसके लिए या तो 1 देंगे या तो A देंगे इसके लिए देते हैं 2 या तो B बस आपको ये पता होना चाहिए ठीक है जो notation होती है हम इनको ये देते है अब देखो अब हम लिखते हैं हमें given क्या क्या है तो जो सबसे पहले चीज हमें given है तो मतलब पीनोट उसकी value कितनी है 23.8 mm ठीक है उसके बाद देखो क्या है 50 gram of urea मतलब ये किसकी value given है mass given है mass किसका given है solute का और solute के लिए जो हम term use करते है वो करते है 2 तो यहां से हो जाएगा क्या w2 is equal to 50 gram ठीक है उसके बाद क्या है हमें given है 850 gram of water water क्या है अपना solvent है जिसके लिए हम एक notation यूज करते हैं तो यहां से अपनी जो w1 की value होगी वो कितनी होगी 850 grams ठीक है उसके बाद next क्या है कि जो अपना molar mass होता है जिसको हम लिखेंगे M2 किसका यह चीज़े किसके लिए है solute solute क्या है अपना यहां पे utr तो यहां से जब हम इसका mass है जो calculate करेंगे तो वो कितना आएगा देखो utr का मतलब क्या है ns2 co ns2 तो एक nitrogen के लिए 14 साथ में हैं 2 hydrogen carbon के लिए 12 oxygen के लिए 16 फिर से 14 फिर से 2 तो यह हो जाएगा अपना 60 gram पर मॉल और अब किसकी value की बात आती है M2 की sorry M1 की M2 तो अपना यह है यह किसके लिए हो जाएगे यह दोनों चीज़ें किसके लिए water के लिए तो M1 की value यहां से कितनी आएगी अपने अपने given value है वो आ चुकी है अब देखो according to according to Raoul's law क्या होता है P0 माइनस में PS divided by P0 is equal to N2 by N1 plus में N2 मतलब जिसके लिए हमें निकालना होता है देखो यहां से हमें क्या निकालनी है जो weapon pressure किसका निकालना है water का और साथ में हमने निकालनी है क्या यहां पर जो relative love ring होगी relative love ring को हम इससे दिखाते हैं ठीक है तो यहां से अपने क्या हो जाएंगे number of moles of solute divided by mole fraction of solute किसके equal होती है यह mole fraction of solute के equal अब हमें पता होता है कि जिसकी भी mole fraction हमें निकालनी होती है उसके number of moles लेते हैं उपर और जो total number of moles होते है solution के मतलब solvent plus solute के वो हम लेते हैं नीचे तो यहां से क्या आ जाएगा जब हम इसको आगे लिखेंगे तो यह क्या होते है given weight divided by molar weight और यह किसके लिए है solute के लिए solute के लिए तो यहां पर क्या हो जाएगा given weight मतलब w2 और molar मतलब m2 ठीक है ऐसे ही यहां पर क्या हो जाएगा n1 है तो w1 divided by m1 साथ में w2 divided by m2 अब हम यहां पर इनकी values को put करेंगे तो देखो w2 की value कितनी है 50 m2 की value कितनी है 60 यहां से w1 की value कितनी है 850 और जो m1 की value है वो 18 साथ में हो जाएगा यहां पर 50 by 60 तो जब हम इसको solute करेंगे यहां से तो क्या आएगा देखो यह अपना क्या है यह होता है नीची होता है solution का solution का ठीक है तो यह किसकी equal आजाएगा जब हम इसको solute करेंगे तो उपर वाला आएगा 0.83 के equal यह आएगा अपना 49.22 और यह फिर से 0.83 तो यहां से जो इसकी value होगी 0.017 this is our relative leveraging अब हमें क्या बतानी है वैपर प्रेशर ओफ वोड़र तो यह हो जाएगी अपने क्या अब इसके साथ ही हमें इसकी बतानी है इसके वैपर प्रेशर की value प्रेशिट ओफ solution which is equal to ps यहां से ps की value हमें बतानी है p-note की value हमें given है कितनी थी 23.8 mm तो यहां से क्या हो जाएगा p-note 23.8 किसकी value अपनी p-note की minus में ps divided by ps is equal to 0.017 तो यहां से जब हम cross multiplication करेंगे तो यह किसके equal आएगा 23.8 minus में ps is equal to 0.017 ps ps मतलब pressure of solution तो यहां से जब यह इस साइट जाएगा या negative तो उस साइट जाके positive तो यह किसके equal हो जाएगा 1.017 तो यहां से हम निकालेंगे ps की value तो वो किसके equal हो जाएगी 23.8 divide by 1.017 तो जब हम इसकी value को निकालेंगे यहां से तो यह आएगी 23.4 mm तो यहां पर अपना यह question है 9 वो complete होता है simple हमने क्या किया है इसमें इसके formula को use किया है और हमने क्या निकाल दिया वह पर pressure of solution and its relative flowering तो next video में हम मिलेंगे next question के साथ अब तक के रिए था निवाद thanks for watching my video